हम इसे ट्राहिए जाज ठीझे डाल लिएए अब हमें क्या करने हैं क्या है दो फंदे सीधे परला फंदा नाब ना गुने ऊतार, एक फंदा सीधे गूना दो फंदे सीधे और दागा अप ने तरफ करते हैं क्या टेवर्ध लो फंदे उल्टे दो कता होँ दागा पीछे। दौफंदे और सीधे। दागा पीछे। 20ًदे फावद्फंदे फेचे। में एक स्लाई दो उलते दो सीधे की बुन लिये और दूसी स्लाई में जो फंदे उलते हैं उन्हें उलता बुने इसी तरह हमें दो सीधे दो उलते बुनकर डेडिंस का बॉर्डर बनाना है तो मैं आपको यह बॉर्डर बनाकर दिखा दिए अब मैंने बॉर्डर बनाकर त्यार कर दिया है अब मैंने क्या करने है जो सलियां सीजी सीजी बुलनी है दो सलिया मैंने सीजी बुलनी है अब हमें क्या करना है दस पंदे सीजी बुलने है दो तीन चार आट नो दस पिर हमें क्या करना है यहां एक पंदा ऐसे बढ़ाना है एक ऑंदा दाला है यहां एक ऑंदा सीजी बुलनике आसे बुलन करना है अब है दो पंदाभ गिर गक ऑंदा प्रह करना है ऑंदा सीजीजी बुलने psavया गलना हम ढ्सका ह रिपीट करना है तक शो आप तक हुआ तक हुआ पंड़ यूआ यूआ यूए यूदा रवड़ इन रवड़ वड़ जाप तक है यूद बड़ यूदा फट्सक्या अजयर दो जायर यूदा है प्राइट साइड पूरी सलाई सीधे बुनने है इस तरह में सीधे बुनकर 28 सलाईयां कम्प्लेट करने है इस चौदा धारियां एक साइड और ऐसे चौदा धारियां दूसरी साइड दोनों साइड हमारे चौदा चौदा धारियां होनी चाहिए इस तरह 28 सलाईयां हमें बुनकर कम्प्लेट करने है अब मैंने यहां 28 सलाईयां कम्प्लेट कर लिये हैं यह 14 चौदा धारियां दोनों साइड पूरी हो गए हैं एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा और इस सेड भी एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, चौदा धारियां कम्प्लेट हो गए हैं अब हमें सारी फंदे बंद करने हैं अब हमें क्या करना हैं पहला फंदा आशे उठाया दूसरा फंदा भुना और पहले फंदे को, इसके उपर से ऐसे गिरा देना है पिर दोस्रा फंद बुन पहले फंदे को दोसुरा फंदे को उपर से गिरा देले हम्हाएं दूसरा फंद न भून और इसे गिरा दिया इसी तरह सारे फंदे अमें बंड करने झाल झाल लास्ट पंदा ऐसे बंद कर दिया और दागे को इसके अंदर से निकाल दिया मैंने दागा पहले ही कट कर दिया था इस तरह हमारे यह और हमें इसकी सिलाई करनी है इसे डूबल मौरना है इसे इसे परके मूर देने हैं फिर शुर्ण में दागा डालकर इसकी सिलाई करनी है और हमें क्या करने हैं यहां से हमें यहां से निसान लगा लिए इस साइल यहां से हमें स्वी डालनी है तो यहां निकाला तो यहां निकाला तो यहां तो यहां निकाला प्रुम्हाट तो यहां था है तो यहां तो यहां निकाला यहां तो यहां तो आप्सट्राइब अल्वें लेने हैं ओर कीज़ा इस यहां तट्रिबात दने हैं इसके बाद हुए यहां से यहां तक सिलाइक पनी है और यहां से यहां तक सिलाइक अबनी है झाल झाल दागे को यहां से यहां निकाल देना है और धागे को यहां खीश लेना है ताकि धागा अमारा दिखे नहीं तो फिर यहां से जागे को गाल देना है इस तरह हमारा यह बूट बनके तयार हो गया अब हमारे यह बूट बनके तयार हो गया इसी तरह दूसरा बूट भी बनाकर तयार कर लें आपको यह बूट बनाने का तरीका कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताएं आपवाँ आपवाँ प्रीकज़ झाल झाल